आज हम लोग जानेंगे 10 किचन टिप्स साउथ इंडियन की सबसे फेमस डिश है मेदू वड़ा। मेदू वड़ा के बारे में हम लोग 10 बातें जानेंगे 10 टिप्स जानेंगे, क्योंकि मेदू वड़ा बनाते वक्त बहुत सारे प्रॉब्लम्स होती है। तो अगर आप इस टिप्स को फॉलो करके मेदू वड़ा बनाओगे तो आपको बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आपकी जो मेदू वड़ा है वो बहुत ही अच्छी बनेगी। चलिए जानते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे, आप मेदू वड़ा बनाने के लिए दाल भिगोती हो, भिगोने के बाद में इनकी पेस्ट तैयार करते हैं तो पेस्ट को क्या करें, अच्छी तरह से कम से कम पंद्रह से बीस मिनट फेंटे। इससे क्या होगा, आपकी जो पेस्ट है, जो बैटर है वो हल्का हो जाएगी। उससे क्या होगा, मेदू वड़ा को बाइंडिंग करने में हेल्प होगी और बनने के बाद में मेदू वड़ा को तलने के बाद में मेदू वड़ा बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी होगी। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, जब भी हम लोग मेदू वड़ा बनाते हैं तो उसकी जो पेस्ट है उसको जो बैटर बोलते हैं उसको हम अच्छी तरह से फेंटते हैं, लेकिन हम ये कैसे पता करें कि हमारी दाल अच्छी तरह से फेंट कर हुआ या नहीं। इसके लिए क्या करें, एक बड़े बर्तन में पानी ले और फेंटी हुई बैटर से थोड़ा सा बैटर पानी में डालकर देखें। अगर ये बैटर पूरी तरह से तैरकर ऊपर आ रहा, मतलब कि आपकी जो बैटर है वो अच्छी तरह से फेंटी हुई है। और अगर ये बैटर पानी के नीचे डूब रहा है, मतलब पानी में डूब रहा है, इसका मतलब ये है कि आपकी बैटर फेंटने की है अच्छी तरह से, इसे फिर से फेंटे और आपकी बैटर तैयार कर ले। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, आप जब भी मेदू वड़ा को तलते हैं तो तलते वक्त गैस का फ्लेम लो मीडियम रखें और कम से कम छह से सात मिनट तक अच्छी तरह से इन्हें पलटा पलटा कर तल ले, सेक ले। इससे क्या होगा, आपके जो मेदू वड़ा है वो अंदर से भी और बाहर से भी अच्छी तरह से पकेगी। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे मेदू वड़ा को तलने के लिए तेल कितना गर्म चाहिए। इसके लिए क्या करें, थोड़ा सा बैटर ले और तेल में डाल के देखें। अगर ये बैटर तुरंत ही ऊपर तैर रहा है, मतलब कि आपका जो तेल है वो अच्छी तरह से गर्म है। और अगर आपके जो बैटर है वो तेल में नीचे जा रहा है, मतलब कि डूब रहा है, इसका मतलब ये है कि आपका जो तेल है वो मेदू वड़ा तलने के लिए बिल्कुल परफेक्ट गर्म नहीं है। इसे और गर्म कर ले और मेदू वड़ा तले। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे मेदू वड़ा को और ज्यादा टेस्टी कैसे बनाए। उसके लिए क्या करें, जब आप दाल को मिक्सी के बर्तन में डालते हैं तो उसी बर्तन में क्या करें, हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन थोड़ा थोड़ा डाल ले और इसकी बैटर बनाए, पेस्ट बनाए। उसके बाद में इनकी वड़ा बना ले। इससे आपके जो वड़ा है उसका स्वाद दुगुना बढ़ जाती है। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, आप जब भी मेदू वड़ा के लिए बैटर तैयार करते हैं, इसकी पेस्ट तैयार करते हैं, तो पेस्ट को क्या करें, बहुत ज्यादा पतला नहीं होना चाहिए पेस्ट और बहुत ज्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज्यादा दरदरा नहीं होना चाहिए और बहुत ज्यादा चिकना नहीं होना चाहिए। मतलब कि एक नॉर्मल आपके जो बैटर है वो होना चाहिए। इस तरह से होना चाहिए कि आप उसे हाथ में इजीली पकड़ सके, इस तरह से बैटर बनाए। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, बहुत लोगों का ये प्रॉब्लम रहता है कि हमारे हाथ से मेदू वड़ा छूटता ही नहीं, तेल में जाता ही नहीं। तो इसका कारण क्या है, आपके हाथ में बैटर चिपक रहा है। तो क्या करें, जब भी आप बैटर को पकड़ रहे हैं तो बैटर को पकड़ने से पहले पहले हाथ में क्या करें, पानी लगा ले, मतलब कि पानी में हाथ को डुबा ले, उसके बाद में मेदू मतलब मेदू वड़ा का जो बैटर है उसको पकड़े। इससे क्या होगा, आपका जो बैटर है वो हाथ में बहुत ही स्पीड में छोड़ देगी। या फिर अगर आप चम्मच से बना रहे हैं तो चम्मच को पहले क्या करें, पानी में डुबोए और उसके बाद में इनमें बैटर डाल के इनकी मेदू वड़ा बना ले। इससे क्या होगा, आपके मेदू वड़ा बहुत ही अच्छी बनेगी। और पानी एक ऐसा है कि मतलब कि जो दाल है, दाल का पेस्ट है वो हल्का सा चिकना होता है, तो ये पानी बहुत जल्दी छोड़ देती है, इसलिए पानी की सहायता से ही आप मेदू वड़ा बनाएं। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, आप जब भी मेदू वड़ा बनाते हैं तो उसके लिए दाल भिगोते हैं तो दाल को कम से कम पाँच से छह घंटा भिगो कर रखें, उसके बाद में इनकी पेस्ट तैयार कर ले। इससे क्या होगा, आपकी जो दाल है वो अच्छी तरह से भीगेगी और इसका जो पेस्ट बनाओगे तो बहुत ही चिकना और बहुत ही स्मूथ बनेगी। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, आप जब भी मेदू वड़ा के लिए बैटर तैयार करते हैं, पेस्ट तैयार करते हैं तो उसमें क्या करें, स्वादानुसार नमक और करीब हाफ टेबल स्पून के करीब चीनी डालें। इससे आपके जो मेदू वड़ा का स्वाद है वो बहुत ही अच्छा आता है। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे मेदू वड़ा को बहुत ज्यादा क्रिस्पी कैसे बनाएं। उसके लिए क्या करें, आप जब मेदू वड़ा तलते हैं तो तलने के बाद में इन्हें निकाले और उसके बाद में थोड़ा सा पानी इनके ऊपर छिड़क दे। मेदू वड़ा में पानी छिड़कने के बाद में सूती की कपड़ा में कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए ढक कर रखें। उसके बाद में 15 मिनट के बाद में इन्हें फिर से तल लें। इससे आपके मेदू वड़ा बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी, जैसे होटलों में मिलती है मेदू वड़ा बिल्कुल वैसी तरह से बनेगी। इन टिप्स को फॉलो करके आप मेदू वड़ा बनाओगे तो आपकी मेदू वड़ा बिल्कुल भी बिगड़ेगी नहीं और बहुत ही अच्छी बनेगी।